तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung internet browser के बीटा वर्जन के बारे में। दोस्तों अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई जिसमें मैंने बताया था Samsung internet browser के 15 के नए अपडेट्स के या बोल सकते हैं नए फीचर के बारे में। दोस्तों अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो आप देख सकते हैं। दोस्तों अब उसी 15 वर्जन पे एक नया अपडेट आया है और अब Samsung internet browser के बीटा वर्जन 16 के अंदर के नए फीचर बताने वाला हूँ या बोल सकते हैं नए अपडेट बताने वाला हूँ। दोस्तों ये नए फीचर क्या हैं, कैसे उसको यूज़ करेंगे और कहाँ कहाँ आप यूज़ कर सकते हैं इंटरनेट ब्राउजर में। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूं Samsung internet browser के बीटा वर्जन 16 के नए फीचर के बारे में। तो दोस्तों इसके बाद इसके लिए दोस्तों पहले अगर आपके पास Samsung internet browser का 15 वर्जन का बीटा वर्जन अगर आपके पास इंस्टॉल है तो आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको जाके उसको अपडेट कर लेना है और ऑटोमेटिक आप वर्जन 16 पे पहुंच जाएंगे। तो आप मैं देख सकते हैं दोस्तों मेरे पास वहाँ पर इंस्टॉल है तो मैं यहाँ पर चले जाता हूँ अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आपको करना क्या है, आपको जाना है यहाँ पर, मैं आपको पूरा स्टेप बता देता हूँ। आपको करना क्या होगा, अपने गैलेक्सी स्टोर पे जाना है। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर टैप क्लिक करना है और यहाँ जाना है अपडेट्स वाले ऑप्शन पे। जैसे ही यहाँ पर अपडेट्स वाले ऑप्शन पे जाएंगे आप, यहाँ पर आप देखेंगे आपको नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको मिल जाएगा Samsung internet browser का बीटा वर्जन आपको दिख रहा होगा। ये Samsung internet browser beta version आपको मिल जाएगा अपडेट के लिए, जो कि अभी कुछ टाइम पहले, अभी कुछ दिन पहले या एक दो दिन पहले ही अपडेट रिलीज़ हुआ है। यहाँ पर आपको दो नए चेंजेस दे दिए गए हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है वर्जन 16 में आपको दिख रहा होगा ऊपर। यहाँ पर सबसे पहला जो चेंजेस दिया गया है block tracking by invisible image tracking pixel, सबसे पहला चेंजेस ये दिया गया है। उसके बाद इन्हांस सर्च एक्सपीरियंस को इन्हांस कर दिया गया है। यूआरएल पे अगर आप सर्च करते हैं तो वहाँ पर आपको एक नया एक्सपीरियंस दिया गया है और कुछ नए नॉर्मल से चेंजेस किए गए। तो मैं इसको कर लेता हूँ। सबसे पहले अपडेट आपको कर लेना है इसको अपडेट। अगर आपके पास इंस्टॉल नहीं है तो आपको सिंपली अपने गैलेक्सी स्टोर में या अपने प्ले स्टोर में जाके वहाँ पर आपको सर्च मार लेना है Samsung internet browser beta version, आपको वहाँ से इसको इंस्टॉल या अपडेट कर लेना है। दोस्तों इंस्टॉल होने के बाद मैंने कर लिया इसको ओपन। जब आप इसको फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर बहुत सारे एन एन दिखेंगे। तो मैं सबसे पहले आपको फर्स्ट चेंजेस जो बता दूं जो मुझे लगा वो बहुत अच्छा लगा, उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है थ्री थ्री लाइन्स में। यहाँ जाने के बाद आपको जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन पे। सेटिंग पे ऑप्शन पे जाने के बाद आपको जाना है अपीयरेंस वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं ऊपर, show go to top bottom और show go to bottom button. आपको इन दोनों को ऑन कर लेना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑफ रहते हैं, आपको इनको ऑन कर लेना है। अभी एक्चुअल में यूज़ कैसे होते हैं तो ये बता दूं। अब मैं यहाँ पर ले चलता हूँ आपको गूगल वाली वेबसाइट पे। यहाँ पर मैंने सर्च मार लिया, लाइक मैंने यहाँ पर सर्च मार लिया गूगल, मैंने यहाँ पर गूगल सर्च मार लिया। अगर आप गूगल मतलब कुछ भी आप सर्च मार लो, मैं तो एक नॉर्मल सी चीज़ बता रहा हूँ। यहाँ मैंने सर्च मार लिया। अगर अब आप देखेंगे मैं नीचे जाना हो तो मुझे ऐसे ही यूँ यूँ करके पूरा नीचे जाना पड़ेगा। बट अगर आप देख रहे होंगे आपको यहाँ पर एक एरो दिख रहा होगा, आपको दिख रहा होगा, ये ऊपर नीचे कर रहा हूँ तो यहाँ पर आपको एक एरो दिख रहा होगा। जैसे ही मैं इस एरो पे क्लिक करूँगा तो मैं बाय डिफ़ॉल्ट नीचे आ जाऊँगा और ऐसे ही आप देखेंगे यहाँ पर आपको ऊपर के लिए भी एरो दिख रहा है। और अगर आप बीच में होंगे तो भी आपको अप डाउन के एरो दिख रहे होंगे। तो ये हैं टॉप बॉटम बटन के लिए जो कि मैंने आपको ऑन करवाया ये वही वाला ऑप्शन है। तो ये भी फर्स्टली अभी नए 16 वर्जन पे ऐड किया गया है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन दिया गया है, बोल सकते हैं सेकंड फीचर ऐड किया गया है, उसके लिए जाना है आपको थ्री डॉट्स पे। थ्री डॉट्स पे जाने के बाद आपको जाना है वापस यहाँ एड ऑन वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन दे दिया गया है ट्रांसलेटर का। अगर आप इस ट्रांसलेटर वाले ऑप्शन को यहाँ पर डाउनलोड कर लेंगे तो होगा क्या, आप डायरेक्टली यहाँ पर ट्रांसलेटर का भी यूज़ कर पाएंगे इंटरनेट ब्राउज़र पे। आप देखेंगे पहले ये नहीं था, जस्ट अभी जोड़ा गया है। आप यहाँ डायरेक्टली ट्रांसलेटर को यूज़ कर पाएंगे। आपको दिख रहा होगा, सिंपली आपको उस पर क्लिक करना होगा और वहाँ पर आप इसका यूज़ कर पाएंगे। आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो आपको कर लेना है इसको इंस्टॉल। तो मैं भी कर लेता हूँ इसको इंस्टॉल। तो फाइनली ये हो गया दोस्तों इंस्टॉल या डाउनलोड। अब इसके बाद मैं वापस चलता हूँ अपने यहाँ पर ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आप देख रहे होंगे यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा होगा इंस्टॉल का, आपको कर लेना है इसको ऑन। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे तो आपसे एक परमिशन मांगेंगे, allow translation to access the permission to use browsing string, आपको इसको अलाउ कर देना है। अलाउ होने के बाद आप बाहर आ जाएंगे बैक की तरफ, यहाँ पर आ जाएंगे। जब भी आपको ट्रांसलेटर यूज़ करना हो तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा इस पेज को काय में ट्रांसलेट करना है, ट्रांसलेट पेज टू इंग्लिश, तो इंग्लिश में तो है ही, वापस इंग्लिश में कर देगा। या फिर आपको दूसरे पेज में करना हो तो सेटिंग पे जाके आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना होगा और आप वहाँ पर उसको उस लैंग्वेज में कन्वर्ट कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप सिंपली इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसका यूज़ कर पाएंगे ट्रांसलेट करने के लिए, और एक्टिवेट करना होता है आप यहाँ से ये एक्टिवेट हो जाएगा। आपको दिख रहा होगा यहाँ पर आपको डाउनलोड करने को बोलेगा और आपको ये डाउनलोड करके इसका यूज़ कर पाएंगे। तो ये था सेकंड फीचर दोस्तों जो कि मुझे लगा चेंज होने के बाद आया। दोस्तों जो मैं तीसरा फीचर बताने वाला हूँ वो भी बहुत ही कमाल का लगा, मुझे सबसे बेस्ट फीचर लगा। यहाँ पर अगर आप यहाँ पर यूआरएल पे आएंगे, यहाँ पर अगर आप कुछ भी लिखते हैं यूआरएल पे, लाइक मैंने यहाँ पर लिखा गूगल, तो यूआरएल पे दोस्तों गूगल लिखने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ कुछ भी लिखेंगे तो यहाँ पर आपको देखिए एक नया ऑप्शन मिल रहा है सर्च सजेशन का, जो कि पहले नहीं आता था। ये पहले अगर आप कंप्यूटर पे या लैपटॉप पे कहीं भी अगर आप खोलते थे वहाँ पर आपको सजेशन मिलते थे, बट अब यहाँ पर आपको इंटरनेट ब्राउज़र पे भी आपको सजेशन वाला ऑप्शन मिल जाएगा। उसके नीचे अगर आपको देखेंगे तो एक और ऑप्शन मिल रहा है कि अगर आपने इससे रिलेटेड कभी कोई हिस्ट्री खोली हो या आपने अगर विजिट करा हो तो उस पेज का लिंक भी मिल जाएगा, आप डायरेक्टली उस पर क्लिक करके उस पेज पर पहुँच पाएंगे। तो ये फीचर भी बहुत अच्छा लगा दोस्तों। यहाँ पर आप कुछ भी लिखेंगे तो उससे रिलेटेड आपको कुछ ना कुछ बताने वाला है। तो यहाँ पर लिखा जैसे लाइक मैंने हेलो लिखा, तो हेलो से रिलेटेड आपको बता दिया, हेलो हेलो गूगल, हेलो इनको, मतलब जो भी आप लिखेंगे यहाँ पर आपको सजेशन का ऑप्शन मिलने वाला है। उसके बाद दोस्तों जो मैं बताने वाला हूँ फोर्थ फीचर, वो भी कह सकते हैं फीचर तो नहीं है, बोल सकते हैं एक नॉर्मल सा एक इंटरफेरेंस दे दिया गया है, एक बोल सकते हैं एक्सपीरियंस दे दिया गया है, जिससे आप इजीली कुछ भी अगर आपको सर्च करते हैं, अगर आपको विजिबल नहीं होता तो उसको बड़ा करना हो तो बहुत ही ईजी ऑप्शन दे दिया गया, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ जूम का ऑप्शन दे दिया गया, आप इजीली उसको बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये सिंपली यहाँ पर पेज क्यों बड़ा और छोटा कर सकते हैं। यहाँ पर मुझे लगता है कि ये फीचर पहले भी था, बट इस पेज का बस नाम चेंज कर दिया कर सकते हैं, या बोल सकते हैं इस फीचर का नाम चेंज कर दिया गया। यहाँ पर जूम लिख दिया गया है, पहले यहाँ पर और कुछ नाम आता था।
उसके बाद दोस्तों सबसे कमाल की चीज़ जो बेस्ट फीचर या बोल सकते हैं बेस्ट सिक्योरिटी फीचर यहाँ पर ऐड किया गया है, जो कि मैंने पहले ही बताया था, ट्रैकिंग पिक्सल। दोस्तों ट्रैकिंग पिक्सल मतलब क्या होता है आप देखेंगे, मैं यहाँ पर आपको ले चलता हूँ वापस यहाँ पर गैलेक्सी स्टोर पे। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको लेके आया हूँ Samsung internet browser पे। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहला जो एक नया फीचर लिखा गया है या बोल सकते हैं एक सिक्योरिटी ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर जोड़ा गया है blocking tracking by invisible image tracking pixel. मतलब कि जो भी अगर आप कोई वेबसाइट विजिट करते हैं, लाइक अगर आपने अपने मोबाइल पे कोई शॉपिंग वेबसाइट खोली और वहाँ पर आपने सर्च करा मोबाइल, आपने मोबाइल सर्च करा और उसके बाद अगर आप देखते होंगे कहीं आप फेसबुक या इंस्टाग्राम या कोई भी जाते होंगे, जो भी वहाँ पर आपको एडवर्टाइजमेंट दिखाती होंगी वो आपने उसी प्रोडक्ट से रिलेटेड दिखाती होंगी जो आपने पहले सर्च करे थे। तो वो होता है ट्रैकिंग पिक्सल, मतलब कि उन्होंने वहाँ से ट्रैकिंग पिक्सल करा और आपने क्या सर्च मारा था, क्या आपने शॉपिंग करने की थी, वही आपको वहाँ पर दिखा रहा है। तो अगर आप Samsung internet browser पे यूज़ करेंगे इस बीटा वर्जन पे, तो यहाँ पर आपको कोई भी ट्रैक नहीं कर पाएगा कि आपने क्या सर्च मारा, कौन सा प्रोडक्ट आप सर्च मार रहे थे, तो उससे आपकी सिक्योरिटी बनी रहेगी। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, वापस जाना है यहाँ ऑप्शन पे, यहाँ जाने के बाद जाना है सेटिंग पे, सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे, और नीचे की तरफ आएंगे यहाँ पर मिलेगा स्मार्ट एंटी ट्रैकिंग वाला ऑप्शन, आपको उसको कर देना है सिक्योरिटी मोड ओनली, और ये यहाँ पर सिक्योरिटी मोड पे हो गया है और अब आपको कोई ट्रैक नहीं कर पाएगा। दोस्तों यही लेटेस्ट अपडेट आया था इस Samsung इंटरनेट बीटा वर्जन पे। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।